चलिए शुरू करते हैं nalin academy शिक्षा मंत्र पे आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। और आज शुरू करने जा रहे हैं हम PlAnt morphology, जिसे अकारिकीय बोला जाता है हिंदी में, पादप अकारिकीय। ठीक है, तो चलिए इस पे mock test है, 41 क्वेश्चन है, सॉरी 47 क्वेश्चन है और टोटल। और mock test करेंगे जिसमें आपको जो शब्द नहीं समझ में आएगा मैं कोशिश करूंगा कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के साथ समझाऊं। तो प्लीज़ आप सपोर्ट और सब्सक्राइब करते रहें। और चलिए वीडियो थोड़ा सा लेट चलेगा क्योंकि दशहरा है तो थोड़े अगल बगल गाने बजते हैं तो थोड़े से बनाने में वीडियो प्रॉब्लम होता है, नहीं तो म्यूजिक का अगर आप भी जानते हैं कि म्यूजिक का अगर इसमें साउंड आ जाए तो कॉपीराइट होने का डर रहता है, इसलिए थोड़ा सा लेट आएगा, लेकिन रात तक वीडियो आपको अपलोड हो जाएगा, ये फाइनल है। तो चलिए, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती क्या है? तो मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें मुसला जड़ें कहलाएगी। एक बात आगे क्लियर कर देता हूँ सबसे पहले कि मुसला जड़ देख रहे हैं, अपस्थानिक मूल, दोनों एक ही जैसा लगेगा आपको, ठीक है, लेकिन क्या हुआ है कि इसमें बांटा हुआ है। जैसे सब्जी का नाम आएगा तो जिसमें मूली, मूली जो होता है मुसला जड़ होता है, गाजर जो होता है, गाजर जो होते हैं मुसले जड़ होते हैं, शकरकंद जो होते हैं मुसला जड़ होते हैं। अपस्थानिक जड़ क्या होता है, जैसे बरगद, बरगद है जो कि अपस्थानिक है, अपस्थानिक मूल है, ठीक है। आपसे पूछेगा बरगद हो गया, आम हो गया, ठीक है, ऐसे इसमें देखिए अपस्थानिक हो गया मूल, ठीक है। और एक होते हैं मुसला जड़ जिसमें गाजर और बरगद दोनों आते हैं, ठीक है, गाजर भी आएगा बरगद भी आएगा। ये क्या होता है मुसला जड़, आगे बता देता हूँ। क्या होता है ना कि जैसे कि आप मूली, मूली को आप अपने पास देखते होंगे, घर में सब कोई खाते हैं मूली गाजर सब कुछ खाते हैं। तो गाजर का देखिएगा ऊपरी भाग जो जाता है ये मोटा होता है, होता है कि नहीं, और जैसे ही नीचे की ओर जाने लगेगा तो पतला होते चला जाता है, पूंछ की तरह हो जाता है, गाजर हो जाता है। और जो पतले की तरह धार धार जैसे तना में ही, इसके बॉडी में ही, गाजर के बॉडी में ही पूंछ की तरह निकल जाता है, इसी जड़ को कहते हैं मुसला जड़ भाग, ठीक है। मूली रहे आपका, शकरकंद रहे आपका, ये गाजर रहे, तो ये सब में जो होता है ये मुसला जड़ कहलाता है। ये क्लियर हो गया। अपस्थानिक की बात इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि अपस्थानिक भी जो है मुसला जड़ से थोड़ा सा अंतर है। क्या है अपस्थानिक जो होते हैं कि कोई भी पौधा आप ले लीजिए, ठीक है, कोई भी पौधा मान लीजिए ले लीजिए, कोई भी पौधा में पता है कहीं भी जड़ निकल जाए, मतलब पौधे का कोई भी तना भाग में मान लीजिए इसी में से जो है जड़ निकल जाता है। आप बरगद में ज़्यादातर देखिएगा कि ऊपर से आएगा एकदम मजबूत आता है और नीचे की ओर आपको इसमें लटका हुआ रहेगा, है ना, और जड़ नीचे की ओर जाते रहते जमीन से कनेक्ट हो जाता है, है ना। तो ये अपस्थानिक जड़ें हो जाती है जो कि कहीं से भी निकल जाएगा, पेड़ का कोई भी हिस्से से निकल जाएगा, ठीक है, तो उसी को अपस्थानिक कहेंगे, जो कि आप नेक्स्ट क्वेश्चन आप जो देख रहे हैं उसी से संबंधित है। जैसे देख लीजिए दूसरा प्रश्न, मूलांकुर जो है, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधों के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती क्या है, अपस्थानिक मूल्य कहलाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर 2 लगाएंगे। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं ना।
ठीक है, इसलिए इसमें मूसला जड़ नहीं लगा क्योंकि पौधे के किसी भी भाग से निकल जाता है तो ये अपस्थानिक मूल होगा, मतलब अपस्थानिक जड़ें हो गई। लेकिन अगर मूसला जड़ पूछे कि विकसित होने वाली जड़ें कौन कौन सी हैं, तो गाजर में विकसित हो सकती है, आपको मूली में हो सकती है, शकरकंद में होता है। आप देखे होंगे शकरकंद मूली देखिएगा तो नीचे एकदम छोटा छोटा एकदम रस्सी की तरह पतला पतला धागे की तरह निकल जाता है और नीचे की ओर जाते रहता है तो पूंछ की तरह बन जाता है मूली का, जमीन के जितना नीचे जाएगा तो उसको मूसला जड़ कहेंगे। लेकिन अपस्थानिक कहीं भी मतलब पौधे का कोई भी हिस्सा से जड़ निकल जाएगा तो वो हो गया अपस्थानिक मूल। बस समझ गए, ये समझाना जरूरी था क्योंकि ये इंपॉर्टेंट था। देखिए तीसरा प्रश्न है, mock test दे रहे हैं, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, मैं समझाने की कोशिश किया, दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था इसलिए आपको अच्छा लगे तो बताइएगा ज़रूर। डहलिया की जड़ें होती है, कैसी होती है पता है? डहलिया की जड़ें होती है कंद जैसा, कंद होता है। डहलिया का जो जड़ होता है वो कंद होता है, याद रखिएगा। डहलिया के जो फूल होते हैं वो सूरजमुखी के जैसे होते हैं। डहलिया के फूल आप देखिएगा ना तो उसका जो है आपको सूरजमुखी के फूल जैसा दिखेगा, सूरजमुखी का देख रहे हैं ना उसी तरह होगा। और डहलिया जो होता है जैसे जितना ऊंचा सूरजमुखी का होता है हाइट उतना ही होता है डहलिया का भी, कि दो से अढ़ाई अढ़ाई मीटर तक ऊंचाई तक हो सकता है, ये जान लीजिएगा, ठीक है। तो डहलिया की जैसा होता है और ये कंद और पुलकित होते हैं। तो डहलिया की जड़ होती है कैसे? कंदील और पुलकित होती है। देखिए चौथा प्रश्न पढ़ लेते हैं। ऊपरी रोही मूल मिलती है, तो ऊपरी रोही मूल मिलती है, आगे तो ऊपरी रोही है क्या? तो ये जानते हैं ये जो है हिंदी में हरे पादप के रूप में होता है। कैसे होते हैं? हरे पादप में होते हैं। तो हरे पादप होते हैं कौन? ऊपरी रोही, ठीक है। अब इसे जानते हैं ऊपरी रोही को अधिपादप भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अधिपादप, अधिपादप भी कहा जाता है। और इसे याद रखिएगा ये परजीवी नहीं होता है। क्या नहीं होता है? परजीवी नहीं होता है। बता देंगे कि ऑप्शन नंबर याद रखिएगा, क्या बताइएगा? सी बता दीजिएगा, आर्किडिस में होते हैं। तो किस में होते हैं ये? तो आर्किडिस में होते हैं। अब आर्किडिस क्या है? तो आर्किडिस जो होता है बारहमासी होता है। क्या होता है? बारहमासी जो है होता है। इससे पता है आर्किडिस जो होते हैं एक जीवी एक बीज पत्रीय होते हैं, ठीक है, बीजपत्रीय पौधे होते हैं, ठीक है। और इसके बड़े परिवार होते हैं, ये भी जान लीजिए। ये स्थलीय है, एक तरह से याद रखिएगा स्थलीय है, स्थल पर उगने वाला है, स्थलीय। चलिए देखिए पांचवा प्रश्न है। पांचवा प्रश्न बताइए, न्यूमेटाफोर्स, न्यूमेटाफोर्स को श्वसन मूल कहते हैं, प्रायः मिलती है, बताइएगा। न्यूमेटा जो फोर्स होते हैं श्वसन मूल होते हैं, प्रायः मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं बताइएगा। तो जैसे ही ये न्यूमेटाफोर आप देख रहे होंगे ना तो एक दलदलीय आवास क्षेत्र में मिलेगा ये, या ज्वारीय बाढ़ जो क्षेत्र होता है उस क्षेत्र में। तो उस क्षेत्र में कौन मिलेगा आपको? दलदलीय क्षेत्र में कौन मिलेगा? तो मैंग्रोव वन पादप मिलेंगे। तो मैंग्रोव पादपों में मिलते हैं ये। तो न्यूमेटाफोर्स जैसे ही आएगा या श्वसन मूल आएगा तो आप लगा दीजिएगा टिक ऑप्शन नंबर सी, मैंग्रोवा पादप लगा दीजिएगा। ठीक है, क्लियर, ये इजी था। अब थोड़ा फास्ट चलते हैं, जितना समझाना था मैंने समझाया, अब सिर्फ उसका छोटा मोटा डिटेल समझाएंगे, है ना। चलिएगा, अब सवाल बनता है आपका क्या, चलिए दिखा देते हैं। अब है अब स्तंभ मूल, जिसे स्टील रूट बोलते हैं, पाई जाती है। तो स्टील रूट कहाँ पाई जाती है, इसमें कहाँ पाई जाएगी? तो आप जानते हैं स्टील रूट कहने का मतलब एकदम सीधा रहेगा, एकदम खड़ा रहेगा, उसमें एक तरह से जड़ ही है जो कि हम लोग खाते हैं। तो ये जो खाने वाला चीज़ है गन्ना, गन्ना को आपको देख के लग रहा हो, चना मूंगफली ये सब में लग रहा है क्या स्टील होगा, सीधा होगा, ताकतवर जैसा दिखेगा, आप अनुमान लगा सकते हैं। तो अब स्तंभ मूल जो होते हैं, स्टील रूट जो होते हैं, वो गन्ने होते हैं। इसे पता है स्टील रूट को एक और नाम से जानते हैं, मतलब अब स्तंभ मूल को ब्रेस जड़ के नाम से भी जानते हैं, ब्रेस जड़ के नाम से भी जानते हैं, ये जान लीजिए, ठीक है, ये जान लीजिए। ये तना के निचले जो होते हैं, निचले नोडस होते हैं से निकलने वाली जड़ें होती हैं, नोडस से निकलती है, हाँ निकलवे करती है। अब ईख को देखिए ना जाके, ईख को देखिएगा तो देखते हैं जड़ से ही ऊपर की ओर जा रहा है, समझिए वो जड़ ही जा रहा है, ठीक है। तो निचले जो नोडस होते हैं उससे निकलने वाली जड़ें होती है। चलिए अब बात करते हैं, यहाँ हो गया seven question number. Seven question number क्या है? स्तंभ मूल, जिसे बोला जाता है प्रोप रूट, ठीक है, प्रोप बोला जाता है। तो स्तंभ मूल क्या होता है? अब स्तंभ मूल इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए। तो स्तंभ मूल जैसे ही आपको दिखा होगा तो आप लगा दिए होंगे ऑप्शन नंबर क्या लगाए होंगे, डी, अपस्थानिक जड़ें होती है। अब स्तंभ मूल तो वही होता है ना, क्या होता है, अपस्थानिक जड़ें, जो कि आप देखे होंगे। क्या मैंने बोला था अपस्थानिक जड़ के बारे में, मूल के बारे में, कि वो जो है किसी भी मतलब पौधे के तने से निकल सकता है जड़, उसी को कहा जाता है। तो वही स्तंभ मूल होते हैं और वही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ये जो आप देख रहे हैं छठा और सातवां, ये अवस्तंभ था, जो कि क्या होता था कि आप निचली नोडस के नीचे की निकलने वाली होती थी। और ये जो स्तंभ मूल है, याद रखिएगा, ये जो स्तंभ है वो तने के नोडस से निकलने वाली होती है। तने के नोडस से मतलब तने के किसी भी हिस्से से जड़ निकल जाती है, इसलिए तो अपस्थानिक मारा गया। और अवस्थंभ, अवस्तंभ जो मूल है, स्टील रूट है, वो गन्ना है, मतलब जड़ से निकलता है ऊपर की ओर। देखिए ना, यही है, बस इतना ही अंतर था, कुछ नहीं। और भी डिटेल ऐसे समझाने की है, लेकिन हम ज़्यादा नहीं। आठवां प्रश्न है, जड़ें विकसित होती है, तो जड़ें किस में विकसित होती है बताइएगा। तो जड़ें जो विकसित होती है वो होती है ऑप्शन नंबर बी, मूलांकुर से होती है। कहाँ से होती है? ऑप्शन नंबर बी, मूलांकुर से होती है। तो जड़ें जो विकसित होती है वो मूलांकुर से होती है, मूलांकुर जो कि हम ऊपर पढ़ चुके हैं। तो चलिए इस पे ज़्यादा जानकारी हम नहीं लेंगे, चलेंगे। नौवां प्रश्न, गाजर है एक, क्या है गाजर बताइएगा, ये भी आसान चीज़ है, बताइएगा। तो गाजर जो है बताएंगे तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि गाजर हम अभी जस्ट आप देख रहे हैं रूट होता है, रूट होता है ना, क्या होता है बताइएगा।
तो ऑप्शन नंबर ए जड़, रूट, जो कि आप देख रहे थे। और गाजर क्या है? मूसला जड़ है, तो जड़ ही होगा ना। चलिए दसवां प्रश्न, दसवां प्रश्न है कि बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती है। लीजिए, बरगद से जो बरगद का पेड़ देखोगे ना, उससे तने से लटकता हुआ जड़, मोटी जड़ें कहलाती क्या है बताइएगा। तो आप अभी जानते हैं कि आप अपस्थानिक जड़ें होती है, वो होती है ना, तने से लटक जाती है। और अपस्थानिक कौन था? स्तंभ मूल था, जो कि ऑप्शन नंबर सी आपको दिख रहा होगा। क्या सही मैंने बोला? सही बोला कि नहीं कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, एकदम सही मैंने बोला है। चलेगा आगे, समझ में आ रहा है कुछ? mock test. ग्यारहवां प्रश्न को बताइए, आलू का खाने योग्य भाग होता है। तो आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है बताइएगा। तो आलू का कौन सा भाग खाते हैं आप बताएंगे? बहुत अच्छे से जवाब दीजिएगा, बहुत सिंपली है। तो तना खाते हैं उसका, आलू का तना खाइएगा ना, आलू का जो भी भाग खाते हैं हम लोग तना खाते हैं। बारहवां प्रश्न में थोड़ा सा शब्द का खेल है, तो चलिए बहुत आसान है ये, ठीक है। बारहवां प्रश्न देखिए, पर्णकाय स्तंभ, ठीक है, स्तंभ एक रूपांतरण है, तो पर्णकाय स्तंभ का इंग्लिश नाम क्या है बता सकते हैं? तो इसे बोला जाता है, क्या बोलते हैं, फाइलो, याद रखिए फाइलो क्ले, फाइलोक्लेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फाइलोक्लेड बोलते हैं। तो एक रूपांतरित होता है, तो किसमें रूपांतरित होता है आप बताइएगा। तो इसमें से कौन सा होगा आंसर? तो आप अच्छे से जानते हैं कि तने का रूपांतरण होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी तने का रूपांतरण होता है। देखिए तेरहवां प्रश्न है कि नागफनी में प्रकाश संश्लेषण, संश्लेषण कार्य होता है या प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है, तो इस ऑप्शन के हिसाब से कौन सा होगा नागफनी में, बताएंगे, बता सकते हैं तो बताइएगा। तेरहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो इसमें सिंपल जवाब, इसमें कोई समझाने की जरूरत नहीं। ऑप्शन नंबर बी पर्णकाय स्तंभ द्वारा होता है। और पर्णकाय का जो है इंग्लिश नाम क्या पढ़े थे आप बताइएगा, तो फाइलोक्लेड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? क्लेड था, ठीक है, फाइलोक्लेड होगा, तो इंग्लिश नाम है। तो पर्णकाय स्तंभ में आता है नागफनी। और क्यों? क्योंकि ये तना ही तो है, तना में ही रूपांतरित तो होता है। देखें ना नागफनी को, ठीक है, नहीं देखें तो देख लीजिएगा नेट पे सर्च करके। फोर्टीन प्रश्न, चौदहवां प्रश्न की बात करें तो आलू भूमिगत रूपांतरण तना होता है, ये हम जानते हैं, अभी जस्ट पढ़े, जिसे कहा जाता है, क्या कहिएगा बताइएगा, बताएंगे आलू को क्या कहेंगे आप? मान लीजिए हम जान गए कि आलू का हम जो है तना भाग खाते हैं, लेकिन उसे जो है कहा जाता है और क्या नाम से जाना जाता है, यही पूछ रहा है, बताएंगे क्या होगा। तो इसे घन कंद कहते हैं, कंद, कंद वाला खाने वाला भाग होता है, तो घनकंद भी कहा जाता है। तो तने का रूपांतरण होता है, उसे घनकंद भी कहते हैं, ये भी जान लीजिए। जो ऑप्शन नंबर बी लगा है फोर्टीन का, वो सही लगा।
देखिए फोर्टीन प्रश्न का जो है आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कहा जाता है। तो आप ये तो पढ़ चुके थे, ऊपर भी mock test दिए हैं कि आलू भूमिगत क्या है, रूपांतरित तना है, लेकिन जिसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है पता है? कंद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंद कहा जाता है। पता है, नेट भी आप सर्च कीजिएगा तो घन घन कंद देगा आंसर में, लेकिन आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कंद ही होगा, ये जरूर टिक लगाइएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। ऐसे दोनों अगर ऑप्शन में से एक ही दो एक ही देगा, लेकिन ये दोनों दे चुका है, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया जाता है कंद को, सेकंड ऑप्शन इसको दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलेंगे पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवां प्रश्न क्या है कि पंद्रहवां प्रश्न जो बोलता है, ध्यान से सुनिएगा, हल्दी के पौधे का खाने योग्य भाग जो है कौन सा है? तो हल्दी का कौन सा भाग हम लोग खाते हैं बताइएगा। तो हल्दी के पौधे का खाने का योग्य पता है, उसे कहते हैं प्रकंद कहते हैं, प्रकंद ही तो खाते हैं, आप देख रहे हैं। तो हल्दी के जो भाग खाते हैं उसे प्रकंद कहते हैं। आगे चलिएगा, ठीक है, इस पर कोई डिस्कस नहीं करेंगे, ये सब तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है ना। अब चलिए, अदरक है तो अदरक क्या है? तो अदरक एक याद रखिएगा राइजोम है। अदरक क्या होता है? एक राइजोम होता है, ये भी इस पर चर्चा नहीं करेंगे। चलिएगा आगे चलते हैं। अब देखिए आगे देखिए, इस थोड़ा सा पीडीएफ इसमें थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, तो चलिए सबसे ऊपर की ओर हो गया है। चलिए सत्रहवां प्रश्न का बात करते हैं। प्याज क्या है? परिवर्तित रूप है। तो किसका परिवर्तित रूप है प्याज? बताइएगा, प्याज का कौन सा भाग खाते हैं ये बताइए, किससे संबंधित होता है प्याज? तो प्याज जो है तने का ही तो परिवर्तित रूप है। तो आलू जब है तने का है तो प्याज क्यों नहीं होगा तने का? आलू जैसा ही तो प्याज भी है, तो याद रखिएगा तने का रूप है, याद रखेंगे। तो प्याज परिवर्तित रूप है तने का। बस ये समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बोला है, जैसे आलू का कौन सा भाग खाते हैं? तने का, और इसका भी तो कौन सा भाग खाइएगा? तने का। चलिए, तो प्याज का तो सभी भाग ही खा जाते हैं लोग, आलू का भी खाते हैं, तो खाने का तो कुछ भी खा सकते हैं। चलिए अठारहवां प्रश्न, चलिएगा अठारहवां प्रश्न की बात करते हैं, बताइएगा अठारहवां प्रश्न क्या होगा। तो अठारहवां प्रश्न है कि निम्न में से किसकी पत्ती में पर्णदय प्रायः न्यूनीकृत होता है? न्यूनीकृत होता है, क्या है ये, इसके बारे में कुछ बता सकते हैं? तो हाँ बता सकते हैं। न्यूनीकृत होता है ऑप्शन नंबर डी, शुष्कोद्भिद बोलते हैं, शुष्को बोलते हैं, शुष्को, शुष्कोद्भिद बोलते हैं, ठीक है, शुष्कोद्भिद बोलते हैं। अब शुष्कोद्भिद बोलते हैं, इसका इंग्लिश नाम बताइएगा, क्या बताइएगा? हीरोफाइटस, हीरोफाइटस, ऐसे हेरोफाइटस बोला जाता है, ध्यान रखिएगा, लेकिन यहाँ उच्चारण किया जाता है हीरोफाइटस, बस इतना ध्यान रखिएगा। चलेगा, हीरो जैसा लिखा हुआ है तो हीरोफाइटस होता है। चलेंगे उन्नीसवां प्रश्न। उन्नीसवां प्रश्न है कि वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं कहलाते क्या हैं? अब बताइए, जिसमें हमेशा पौधे नहीं लगते हैं उसे क्या कहेंगे, बताइएगा। उन्नीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए, आपके सामने ऑप्शन है, जल्दी दें।
बताइएगा, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। तो option number C, option number C मतलब क्रिप्टोगेम्स कहते हैं। वे पौधे जिनमें पुष्प नहीं लगते, मतलब फूल लगता ही नहीं है, तो वो कहलाएगा क्रिप्टोगेम्स कहलाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं। अब एक चीज़ जान लीजिए, इससे पहले हम जब पढ़ाने जाएं उससे पहले ये दोनों का हिंदी जान लीजिए। इन दोनों का हिंदी हम आप बता सकते हैं तो बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बताइएगा, ठीक है, बताइए। तो ये जो है याद रखिएगा जिम्नोस्पर्म और एंजिनोस्पर्म। तो जिम्नोस्पर्म और एंजिनोस्पर्म क्या होते हैं ये हमको बताइए, हम आपका इंतजार कर रहे हैं, तो ज़रूरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जिम्नोस्पर्म जो होता है अनावृत होता है, अनावृत बीजीय होता है, ठीक है, जिम्नोस्पर्म। और एंजियोस्पर्म जो होता है वो होता है आपका एंजियोस्पर्म जो है आवृत बीज होते हैं। बस इतना ध्यान रखना है। ये दोनों का हिंदी जरूरी था क्योंकि आगे पूछेगा, ठीक है। अब क्रिप्टोगेम्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो क्रिप्टोगेम्स के बारे में थोड़ा सा जानकारी तो बनता है। तो क्रिप्टोगेम्स के बारे में आप जान लीजिए कि क्रिप्टोगेम्स को एक और नाम से जानते हैं, छिपा हुआ प्रजनन कहा जाता है, बिना बीज वाले पौधे को छिपा हुआ प्रजनन, ठीक है, क्रिप्टोगेम्स के माध्यम से कह सकते हैं आप, ठीक है। इसे छिपा हुआ प्रजनन के रूप में जाना भी जाता है। बताइएगा, संसार का सबसे बड़ा पुष्प उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहेंगे? संसार का सबसे बड़ा पुष्प उत्पन्न होता है उसे क्या कहा जाता है बताइएगा। तो हम बोलेंगे रेफ्लीसिया द्वारा होता है। किसके द्वारा उत्पन्न होता है? रेफ्लीसिया द्वारा होता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि संसार का सबसे बड़ा पुष्प उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो रेफ्लीसिया द्वारा होता है। किसके द्वारा उत्पन्न होगा? रेफ्लीसिया द्वारा। उसे क्या कहेंगे? तो रेफ्लीसिया कहेंगे। बस समझ गए। सबसे बड़ा पुष्प उत्पन्न होता है उस किसके द्वारा? तो रेफ्लीसिया द्वारा। देखिए इक्कीसवां प्रश्न को ध्यान में रखिए, फूलगोभी का खाने वाला जो है भाग बताइए, मतलब फूलगोभी का खाने योग्य भाग बताइए। तो देखिए पुष्प तो होता है, ये तो सही है, लेकिन फूलगोभी का सारा हिस्सा थोड़ी खा जाते हैं। उसमें जो फूल लगा होता है, फूल का बीच वाला जो फूलगोभी जो है फूल है, तो फूल, फूल, फूल में भी बीच में जो लगा हुआ है उसे बोलते हैं पुष्पक्रम, उसे खाते हैं हम लोग। खाली पुष्प को नहीं, मतलब पुष्प मतलब पूरा चीज़, मतलब पूरा कहिए कि पूरा फूलगोभी, जैसे बंदा गोभी को पूरा खा जाइए, ठीक है। लेकिन पुष्पक्रम, फूलगोभी का जो है कौन सा भाग खाते हैं? पुष्पक्रम का भाग खाते हैं, पुष्पक्रम। अगर पुष्पक्रम नहीं रहता तब पुष्प लगाते, समझ गए। चलिए आगे चले, फूलगोभी का, ठीक है, फूलगोभी का पुष्पक्रम खाते हैं। तो समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोल रहा हूँ। चलिएगा बाईसवां प्रश्न है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। तो देखिए जीवन चक्र के दृष्टि से अगर देखा जाए तो पौधे मतलब पादप का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन है, बता सकते हैं? तो हम बहुत अच्छे से बता सकते हैं कि बाईसवां प्रश्न का आंसर क्या होगा। तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए, पुष्प होता है। सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है पुष्प, है ना, सबसे बढ़िया वही तो होता है, पुष्प ही तो है सबसे इंपॉर्टेंट। अब देखिए परागकोश से वर्तिकाग्र तक पराग का स्थानांतरण क्या कहलाता है बताइएगा। मतलब देखिए पराग कोश से वर्तिकाग्र तक पराग की बात करेगा, पराग का स्थानांतरण क्या कहलाता है बताएंगे, क्या होगा? तो हम बहुत अच्छे से इसका जवाब देंगे। क्या देंगे बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी परांगन ही कहलाता है। क्या कहलाएगा? ऑप्शन नंबर बी परांगन कहलाएगा। अब ये चीज़ तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि पराग कोश में वर्तिकाग्र का पराग होता है, पराग को परांगन ही कहते हैं। और परांगन को इंग्लिश में अगर आपसे पूछता है तो आप बताइए क्या कहेगा, बताइएगा क्या कहेगा? तो पॉलिनेशन कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? पॉलिनेशन। पॉलिनेशन इंग्लिश में सुन लीजिए, पॉलिनेशन कहते हैं, पॉलिनेशन कहेंगे तो पॉलिनेशन कहा जाता है इंग्लिश में, मतलब पॉलिनेशन जरूरी है, है ना। ठीक है, 24 क्वेश्चन नंबर देखिए, 24 और 25 बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा के लिए सब दोनों में अंतर है जो कि हम लोग को जानना जरूरी होता है। एनीमोफिली जो है परगन, परगन ऐसे बोलते हैं, परगन। एनीमोफिली जो होता है वो होता है पता है वायु द्वारा होता है। तो एनीमोफिली जो होते हैं वो वायु द्वारा मतलब हवा द्वारा वितरित होता है। बस इतना ही इसका जवाब है, कुछ और नहीं है। लेकिन हाँ 25 क्वेश्चन की बात करें तो इसे एंटोमोफिली परांगन कहते हैं, या एंटोमोफिली जो परांगन होते हैं वो होते हैं कीटों द्वारा होते हैं। तो ये जो एंटोमोफिली जो परांगन होते हैं मतलब एंटोमोफिली पॉलिनेशन जो होते हैं वो कीटों के माध्यम से ही होता है। और हवा के माध्यम से होने वाली बताइए परांगन, तो वो बताइएगा एनीमोफिली। जैसे फिली होगा हवा लगा दीजिएगा टिक, एंटोमो एंटो जैसे लगेगा एंटेमोफिली तो कीट लगा दीजिएगा। तो 26 में जैसे ही आएंगे क्वेश्चन नंबर में तो देखिए जूफिली परांगन, तो जूफिली परांगन मतलब जूफिली पॉलिनेशन। तो जू जैसे ही होगा तो जू माने जू में कौन रहता है? जंतु लोग, जानवर लोग, तो वही तो लगेगा, जंतु द्वारा जो हुआ वो जूफिली परांगन होगा। 6 हो गए 27 क्वेश्चन नंबर। अब 27 में देखिए तो 27 में आएगा आर्निथोफिली परांगन। आर्निथोफिली परांगन क्या होता है? आर्निथोफिली जो होता है वो प-, जो पॉलिनेशन होता है वो क्या होता है? तो वो पक्षियों द्वारा होगा ना। आर्थनी जैसे ही आ गया तो पक्षियों द्वारा होगा। हवा द्वारा क्या हुआ था बता सकते हैं? हवा द्वारा तो एनीमोफिली हुआ था परांगन। ठीक है, ये क्लियर हो गए। चलिएगा 27 का ए लगाए होंगे वो सही लगाएंगे। 28 की बात करें तो जल द्वारा परांगन जो है कहलाता है। अब देखिए जल के द्वारा जो होता है, जल के द्वारा जो फैलते हैं पॉलिनेशन, वो क्या कहलाएंगे? तो देखिए जूली मतलब जंतु से, एंटोमोफिली कीट से, और इन इनिमोफिली ये क्या था? हवा से। तो ये सब तो जान गए, ठीक है। तो बचा क्या? हाइड्रोफिली। हाइड्रो मतलब हाइड्रो माने पानी, तो हाइड्रोफिली। तो जल द्वारा क्या होता है? हाइड्रोफिली पॉलिनेशन होगा, पॉलिनेशन होगा, ये भी समझ गए होंगे। चलिए बहुत ईजी है ना।
चलिए 29 क्वेश्चन नंबर। इस बार मैं सोचा कि बहुत वर्ड जो है हिंदी इंग्लिश में दिक्कत हो जाता है, जो कि हम समझाने की कोशिश करते हैं और कुछ नहीं करवा रहा हूँ, ठीक है। कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो सिर्फ जैसे mock test करा तो वैसे करवा देंगे। जो परांगन, जो परांगन मतलब पॉलिनेशन, परांगन का इंग्लिश पॉलिनेशन, जो परांगन बंद पुष्पों में होता है कहलाता क्या है? अब देखिए बंद पुष्पों में जो होगा उसे क्या कहिएगा? पॉलिनेशन जो बंद पुष्पों में होता है उसे क्या कहेंगे, बता सकते हैं? बताइएगा ज़रूर। तो उसे कहेंगे ऑप्शन नंबर ए, उनतीसवां का ए होता है, जिसे क्लिस्टोगैमी कहेंगे। क्या कहेंगे? कैली अलग कर दीजिए, अष्टो अलग कर दीजिए, गैमी कहेंगे, ठीक है, ये जान गए, ठीक है। तीसवां प्रश्न है वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र सदैव खुरदरा एवं चिपचिपा होता है। तो वर्तिकाग्र तो आप पढ़े थे, है ना, तो अब बताइए चिपचिपा होगा तो बताइएगा ये जो है किसमें होता है? तो जैसे ही ऑप्शन नंबर बी लगेगा, कीट परागति पुष्पों में होता है, जिसमें कीट परागति लगेंगे वही आंसर होगा। तो इसमें और कुछ नहीं। और याद रखिएगा जो वर्तिकाग्र है देख रहे हैं, ये याद रखिएगा मादा का एक भाग होता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये मादा का ही एक भाग होता है, ये ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिएगा निषेचन की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे 31 क्वेश्चन नंबर है, थोड़ा क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। निषेचन के पश्चात, निषेचन होने से पहले पश्चात मतलब, ठीक है, बीजों के बीज बीज आवरण विकसित होते हैं। तो कहाँ विकसित होगा बीज आवरण? ऑप्शन नंबर ए जो है अध्य आवरणों में, अध्याय आवरणों में बोला जाता है, अध्याय आवरणों में होता है, ठीक है। विकसित कहाँ होगा? तो अध्याय आवरणों से। ये समझ गए, 31 का क्वेश्चन नंबर समझ गए। अब देखिए निषेचन का इंग्लिश क्या होता है बता सकते हैं आप? तो फर्टिली फर्टिलाइजेशन कहलाता है। फर्टिलाइजेशन का मीनिंग क्या होता है? F R T I L I, याद रखिए Z A I O N S, ठीक है, फर्टिलाइजेशन। ये याद रखिए निषेचन का मतलब होता है कि नर तथा मादा युग्मों के संयोजक के क्रिया को कहते हैं निषेचन। बस इतना जान लीजिए निषेचन के बारे में। अब आंसर तो आप जान गए, चलेगा। अब इसी में देखिए निषेचन बताने का कारण ये भी था क्योंकि 32 क्वेश्चन देखिए ड्यू निषेचन मतलब डबल क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होते हैं, तो डबल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। और ये अध्यावरण का मतलब होता है, पता है, बाहरी आवरण को बोला जाता है, जो कि बाहरी आवरण से बाहरी ओर से ढका रहता है इसको, ठीक है, किसी भी चीज को, तो उसी को अध्यावरण कहते हैं, ठीक है। चलिए तो ये सवाल तो आप जान लीजिए। तो ड्यू निषेचन जो है बताइए, डबल जो है फर्टिलाइजेशन जो होता है मुख्य लक्षण है, क्या है मुख्य लक्षण इसमें बताइएगा?
थर्टी टू का बताएंगे तो ऑप्शन नंबर डी आवृत बीजीय। क्या होता है? आवृत बीजियों का होता है द्विनिषेचन मुख्य लक्षण होता है। तो आवृत का क्या बोलते हैं? जिम्नोस्पर्म किसका था बताइएगा? तो ये था अनावृत का, ठीक है, अनावृत का। तो एंजियोस्पर्म होगा। क्या होगा? एंजियोस्पर्म होगा, ठीक है, क्लियर। तो आपको हो सकता है ये दे दे कि द्विनिषेचन का मुख्य लक्षण कौन होता है, तो आवृत बीजियों कह के जगह पे दे देगा एंजियोस्पर्म, तो एंजियोस्पर्म लगा दीजिएगा। अब देखिए option number, question number, sorry question number तैंतीस, क्वेश्चन नंबर तैंतीस बताइएगा, क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या होगा? तो देखिए क्वेश्चन नंबर जैसे ही तैंतीस आपको थर्टी थ्री दिखेगा तो आप बताइए कि बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में विकसित होने को कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए? विकसित होने को क्या कहेंगे बता सकते हैं तो बताइएगा। थर्टी थ्री का आंसर का जवाब दीजिए हमको। तो थर्टी थ्री का बिना निषेचन के अंडाशय की बात करें तो हम बताएंगे क्या होगा आंसर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पार्थिनोकार्पी होगा। क्या होगा? पार्थिनोकार्पी होगा। अब अंडाशय क्या होता है, अंडाशय बता सकते हैं? बताइएगा जरूर। अंडाशय का इंग्लिश बताइएगा, नहीं तो आगे मैं बताऊंगा, ठीक है। तो अंडाशय का होता है ओवरी, ओवरीज सुने होंगे, ओवरीज का नाम सुने होंगे, वही होता है इंग्लिश नाम। चलेगा, निषेचन को तो आप जान गए। चलिएगा चौंतीसवां प्रश्न, क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां, एक सत्य फल ट्रू फ्रूट जो होते हैं परिवर्धित होता है, तो सत्य फ्रूट कौन होता है बताइएगा। देखिए सत्य फ्रूट में अगर देखा जाए ना तो वो नारियल जो है आपका सत्य जो है सत्य फ्रूट है, मतलब ट्रू फ्रूट है, मतलब सत्य फल जो है आपका नारियल है। लेकिन इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एक सत्य फल परिवर्धित होता है, तो किस में होता है बता सकते हैं? तो हम अच्छे से बताएंगे, क्या बताएंगे बताइएगा जरूर, तब मैं बताऊंगा। थर्टी फोर का आंसर का जवाब देंगे। तो ये जो है आप याद रखिएगा अंडाशय में ही होता है, ओवरीज में होता है, यही तो है और यही तो मैंने ऊपर बोला था। तो एक सत्य फल जो है परिवर्तित होता है अंडाशय से। कहाँ से होगा? अंडाशय से। तो अंडाशय से अगर देखा जाए तो हमारा जो है नारियल सत्य फल है, है ना। थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर को, निम्न में कौन सा एक असत्य फल है? तो सबसे पहले तो याद रखिएगा असत्य फल जैसे ही बोले तो आम जो है सत्य फल है, तो इसको छाड़ दीजिए। काजू भी सत्य फल है, सुपारी भी, लेकिन ऑप्शन नंबर ए जो है ये जो है सेब, यह है असत्य फल। तो सेब हो गया, नाशपाती हो गया, ये सब अस, जो है असत्य फल हो गए। देखिए छत्तीसवां क्वेश्चन है कि नारियल तथा आम के फल होते हैं, तो नारियल नारियल तथा आम के फल होते हैं तो आप ये जानते हैं कि आम जो है शतफल है, नारियल भी जो है शतफल है। लेकिन अब इसमें ये सवाल तो नहीं पूछा है, इसमें से पूछ रहा है कि क्या होगा। तो नारियल जो होता है और आम जो होता है वो होता है डूपल, डूप फल होते हैं। क्या होते हैं? डूप फल होते हैं। ऐसे डूप कहीं कहीं दे देता है। जान बता देते हैं कि शतफल क्या होते हैं, अशतफल। शतफल जो होता है, आप एक चीज जान लीजिए, शतफल जो होते हैं, शतफल में होता है कि अंडाशय से जो फल विकसित होते हैं उसे सतफल कहेंगे, ठीक है, जो अंडाशय अंडाशय से निकलेगा, मतलब ओवरी से निकलेगा। और असतफल जो होता है अंडाणु का जो है साथ छोड़कर, अंडाणु का साथ छोड़ देता है, उसे असतफल कहेंगे। ये जान लीजिए, अंडाणुओं में नहीं होकर पुष्प के रूप में हो जाता है, वह असतफल हो गया। सिंपल सवाल, ठीक है। चलिए, ये समझाना जरूरी था इसलिए। अब बताइए इसका आंसर तो आप जान गए डूप। अब डूप जान गए तो डूप क्या है बताइएगा। चलिए बताइए जल्दी, डूप क्या है बताएंगे। तो डूप जो होता है इसका मतलब होता है माशल मशल मध्य भित्ति कहा जाता है। चलिएगा सैंतीसवां प्रश्न की बात करते हैं। सैंतीसवां प्रश्न है कि पके हुए आम का खाने योग्य जो है अकारिकीय भाग होता है। अकारिकीय भाग मतलब क्या होता है? morphology बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो आम का जो है पका हुआ जो आम है, जो खाने योग्य जो होता है morphology भाग होता है। कौन सा भाग हम लोग खाते हैं आम का, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इतना घुमाया है खाली। तो वो हम जानते हैं मध्य फल भित्ति भाग खाते हैं, जिसे हम बोलते हैं, जिसे डुप भी बोला जाता है। चलेगा अड़तीसवां प्रश्न। अड़तीसवां प्रश्न है नारियल का खाने योग्य भाग होता है। तो देखिए नारियल का खाने योग्य अगर भाग आपसे पूछे तो आप क्या जवाब दीजिएगा? तो नारियल का खाने योग्य भाग पता है, हम बहुत अच्छे से जाएंगे, भ्रूण पोष बताएंगे। क्या बताएंगे? भ्रूण पोष, भ्रूण पोष बोलते हैं, ठीक है। अड़तीसवां प्रश्न का जवाब अगर पूछे नारियल का तो भ्रूणपोष। अब भ्रूणपोष का इंग्लिश नाम पूछे तो आप याद रखिएगा एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो हम नारियल का कौन सा भाग खाते हैं? एंडोस्पर्म खाते हैं, मतलब भ्रूण पोष खाते हैं। हम नारियल को खुद देखिए, फोड़िए, अंदर वाले खाएंगे कि नहीं भाग को। चलिएगा thirty nine question number thirty nine question है कि लीची फल का खाने योग्य भाग होता है। तो लीची का कौन सा भाग खाते हैं? तो एरिल भाग ही तो खाते हैं। और एरिल भाग क्या होता है? मशल एरिल भी बोला जाता है। तो मशल खाद्य भाग खाते हैं इसका, तो एरिल इंग्लिश में है, बस इतना। चलिए चालीसवां प्रश्न, सेब एवं नाशपाती के खाने योग्य भाग होता है। तो सेब और नाशपाती तो आप जानते हैं क्या सत्य फल है, ये तो क्लियर है। लेकिन अब बताइए कौन सा भाग खाते हैं सेब और नाशपाती का? तो जो है पुष्पासन खाते हैं, पुष्पासन खाते हैं, पुष्पासन खाएंगे। और पुष्पासन का कौन सा? मांसल, मांसल पुष्पान पुष्पासन खाएंगे, जो कि इंग्लिश में बोला जाता है थैलेमस का। फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो नाशपाती आप सोचिए ना कौन सा भाग खाइएगा, तो गुद्देदार ही जो है गुद्देदार पुष्पासन खाएंगे, जिसे मार्शल, मार्शल बोला जाता है। तो गुद्देदार ही भाग खाते हैं ना, सेब का खाइए चाहे नाशपाती का खाइए, एक ही है। चलिए इसमें हमको नहीं लगता है जानकारी देने की जरूरत है। फोर्टी टू, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? कौन सा ऐसा पौधा है, मतलब कौन सा ऐसा पौधा है जिसमें बीज तो होता है लेकिन फल नहीं होता? तो वो साइकस होता है। साइकस में जो है याद रखिएगा कभी ये, ये नहीं होगा, क्या होगा आपका बीज नहीं होता, आ, मतलब बीज होता है सॉरी, फल नहीं होता है। और ये जो बीज जो होता है और क्या बोलते हैं उसको, फल नहीं होता है, तो उसे हम बोलते हैं अना अनावृतीय बीज बोला जाता है, जिसे जिम्नोस्पर्म बोला जाता है। तो जिम्नोस्पर्म में आता है ये साइकस। और इसका तना लंबा मोटा होता है, ये जरूर ध्यान रखिए, तना लंबा भी होगा मोटा भी होगा, बस इतना ध्यान रखिएगा। तैंतालीसवां प्रश्न इजी एक क्वेश्चन है, बीज विकसित होता है मतलब सीड्स विकसित होगा, कहाँ होगा? बीजांड से होगा, बस खत्म, इसमें जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। चौवालीसवां प्रश्न है कि सजीव प्रजक, सजीव प्रजक का इंग्लिश सुनिए आगे बोलेगा तो हम बोले वी वी परेश। अंकुरन किस में पाया जाता है बताइएगा, किस में होगा अंकुरन बताइएगा? सजीव प्रजक का क्या होगा अंकुरन जो है किस में पाया जाता है ये बताएंगे, तो हम अच्छे से जानते हैं ऑप्शन नंबर क्या लगाएंगे, ऑप्शन नंबर बी राइजो, राइजोफोरा में। किसमें? राइजोफोरा में। तो 44 का ऑप्शन नंबर बी, बस इतना ही जान लीजिए। आगे चलेंगे, 45 क्वेश्चन नंबर क्या है, अधोमुखी अंकुर, अंकुरन, अधोमुखी अंकुरन पाया जाता है। तो अधोमुखी अंकुरन का इंग्लिश अगर पूछते हैं आपसे तो इसका होता है हाइपोगियस, क्या बोला जाता है? हाइपोगियस, और क्या बोलते हैं? जर्मिनेशन। तो हाइपोगियस जर्मिनेशन पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? तो आप याद रखिएगा मक्के में पाया जाता है। किसमें? ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, मक्के। और याद रखिए मक्का की जगह पे अगर मटर भी रहता तो मटर को सबसे ज़्यादा आगे ऑप्शन टिक लगाते, लेकिन आपको मक्का दिया हुआ है, इसमें मटर ऑप्शन में नहीं था, तो इसलिए याद रखिएगा बेस्ट माना जाता है ऑप्शन मटर को, ठीक है, क्योंकि ज़मीन के नीचे जो उगाया जाता है उससे संबंधित है, तो ये मटर को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है। और दूसरे नंबर पे मक्के को कहिए तो याद रखिएगा अगर मटर और मक्का रहता तो मटर को टिक लगाते, लेकिन मटर तो है नहीं ऑप्शन में, तो मक्का को टिक लगाएंगे। तो याद रखिए अधोमुखी अंकुरन जो होता है मटर को टिक लगाते, अभी मक्का को टिक लगा देंगे, बस खत्म, ठीक है। बात करते हैं 46, भूमपोरिक अंकुरन, पाया जाता है। तो उसका आगे इंग्लिश जान लीजिए। तो इसका इंग्लिश होता है कि एपीजीएल, एपीजीएल और क्या बोलते हैं, जर्मिनेशन। तो एपीजीएल जर्मिनेशन पाए जाते हैं, तो वो पाया जाता है ऑप्शन नंबर डी अरंडी में, ठीक है, अरंडी में। और ये याद रखिए, जैसे ही भू भूमपोरिक जो होते हैं, अंकुरन जो होते हैं, ये जमीन के ऊपर होते हैं, बस इतना ही ध्यान रखेंगे और कुछ नहीं। अब 47 क्वेश्चन नंबर और इसके बाद खत्म। तो 47 क्वेश्चन नंबर है कि निम्नलिखित में कौन सा एक कीटहारी पादप है। कीटहारी मतलब कीट को खाने वाला पादप है, मतलब पौधा है, तो वो है ऑप्शन नंबर बी घटपर्णी बोला जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। और ये हो गए आपके ख़त्म, और ये आपके हो गए आंसर, क्वेश्चन आंसर आपका दिया है। कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। थोड़े से अभी दशहरा तक जो है एक दो वीडियो आएगा, क्योंकि गाने बजते हैं इसलिए कॉपीराइट होने का डर रहता है, इसलिए वीडियो बनाने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। लेकिन जल्द मैं डेली अपलोड कर दूंगा, एक ना एक वीडियो एनसीईआरटी का भी करूंगा। तो चलिए इसी तरह सपोर्ट और सब्सक्राइब करते रहें। जय हिंद, जय भारत।